हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज मैं unboxing करने जा रहा हूँ iron man atmosphere atmospheric armour की, जो मार्वल लेजेंड्स का तो नहीं है मगर गेमवर्स का है। मार्वल लेजेंड्स में भी, गेमवर्स में भी मार्वल लेजेंड्स है, जिसकी क्वालिटी ये नॉर्मल क्वालिटी का है, जिसकी क्वालिटी बहुत हाई रहती है और वो अच्छे, उसके अंदर और अच्छी मूवमेंट देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका कलर ठीक ही ठाक है। आप जो गेम में देखेंगे वो कलर और ज़बरदस्त है, जिसको मार्वल लेजेंड्स गेमवर्स सीरीज़ में से निकाला गया है और वो ज़रा कॉस्टली है। ये आपको थाउजेंड के अंदर मिल जाएगा। इसके अंदर लाइट मूवमेंट है और थोड़ी लाइट डिटेलिंग से, ज़्यादा डिटेलिंग नहीं दिया, मगर इसका कलर जो है सैचुरेशन बहुत ज़बरदस्त है और इसकी फिनिशिंग ठीक ठाक ही है, उतनी ज़्यादा भी अच्छी नहीं है। ये एक लो बजट में आपको मिल जाएगा। अगर आप सिर्फ इसके कलेक्शन करना चाहते हो तो चाहते हो तो इसको आप ले लेकर रख ले सकते हैं घर में। इसकी देखिए ज़्यादा मूवमेंट तो जैसा मैंने कहा है नहीं, हाथ भी ऊपर नीचे जाता, वो भी बहुत ज़्यादा, मेरे को तो बहुत ज़्यादा वो मिला है। ये सख्त जॉइंट है जिसे हम बोल सकते हैं। देखिए आप बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ रहा है, अगर मैं ज़्यादा फोर्स लगाऊंगा तो ये टूट ही जाएगा। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इतना सख्त क्यों मिला है। आप देख सकते हैं कि इसकी मूवमेंट बहुत फ्री नहीं है। मूवमेंट के लिए आपको ताकत लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से आपका फिगर टूट भी सकता है। और देखिए ये ज़रा इतना ऊपर जाता है, इसके बाद से यहाँ से बेंड होना नहीं होता है। जैसा full three three sixty degree नहीं, वन ट्वेंटी भी नहीं होता है ये। इसके साथ एक चिंदी चीज़ आती है अपने को फायर करने का। हैसब्रो ने ये लो क्वालिटी में सिर्फ पैसे बचाने के लिए या पैसे और ज़्यादा कमाने के लिए, दोनों के लिए बना, दोनों रीज़न हो सकते हैं, इसलिए बनाया है। मैं चाहूँगा कि आप इसके बजाय वन नाइन नाइन जो ओरिजिनल प्राइस है बॉक्स पे रहता है मार्वल लेजेंड्स, जिसमें भी ironman atmospheric आर्मर को भी रिलीज़ किया गया है, वो ले लीजिए, वो तो भी इससे बेटर है। ये अगर आपको कलेक्शन के लिए लेना है तो ले सकते हैं। और नीचे भी ये जो फायर है उसको अपन नीचे भी लगा सकते हैं हमारे एक पैर पे ही। ये मेरे को ऑफ़र में सिक्स नाइन नाइन में मिल गया था अमेज़ोन पे। आप देख सकते हैं आयरन मैन, जो पुराना आयरन मैन मेरे पास फर्स्ट आयरन मैन का फिगर था ये, उससे कंपैरिजन आप देख ले सकते हैं, जो बहुत लो लो प्राइस का है, आपको हंड्रेड के अंदर आ जाएगा। उससे मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ तो उसकी हाइट और इसकी हाइट में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। दोनों को साइड बाय साइड रखे तो आप ज़्यादा फ़र्क नहीं है इन लोगों की हाइट में। इसकी भी मूवमेंट सेम है, उसकी भी मूवमेंट सेम है।